नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. पांच राज्यों की पुलिस देशद्रोह के आरोप में जिस शरजील इमाम को ढूंढ रही थी, आखिरकार वो अपने गृह जिले से गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें, बिहार के जहानाबाद जिले के काको का रहने वाला है शरजील इमाम और वहीं से उसको गिरफ्तार किया गया है। दिल्ली, यूपी और असम की पुलिस जहानाबाद के इस थाने में पहुंच चुकी हैं और वहां पे ये सारे जो है, अ, सारे राज्यों की पुलिस उसको प्रोडक्शन वारंट पे लेने की कोशिश करेंगी और उससे पूछताछ की जाए, की जाएगी। आपको एक बात बता दें, ये शरजील इमाम ने का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिस वीडियो में उसने देशद्रोहियों जैसी बात की थी और उसने असम को भारत से एक अलग सेपरेट स्टेट बनाने की भी बात कही थी। उस वीडियो के आने के बाद काफ़ी ये मामला उछला था और उसके बाद यूपी पुलिस ने उसके खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज किया था। बताया यह जाता है कि शरजील इमाम ने, अ, शाहीन बाग इलाके में भी आकर के और ऐसे ही भड़काऊ बयान दिए थे, जिसकी वजह से दिल्ली पुलिस ने भी उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया हुआ है और आखिरकार अब इस देशद्रोही को गिरफ्तार कर लिया गया है बिहार के जहानाबाद जिले से। आपको बता दें थोड़ी सी इसके बैकग्राउंड की, शरजील इमाम के पिता जेडीयू के नेता रह चुके हैं, जेडीयू के टिकट पर 2005 में चुनाव लड़ चुके हैं। हालांकि उस चुनाव में उनको हार का सामना करना पड़ा था और सच्चिदानंद राय जो कि आरजेडी के नेता थे, आरजेडी के नेता से लगभग 3000 वोटों से शरजील इमाम के पिता अकबर इमाम की हार हुई थी। एक और अहम बात, इस चुनाव में 2005 के चुनाव में जेडीयू बीजेपी के समर्थन से, बीजेपी के सहयोग से बिहार में चुनाव लड़ रही थी और इस खबर के आने के बाद ये मामला अब एक अलग सियासी रंग रूप लेता हुआ जरूर दिखेगा। लेकिन देश के खिलाफ, देश हित के खिलाफ जो बोलेगा उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज होगा और ऐसे देशद्रोहियों को सजा मिलनी जरूरी है। और इसी वजह से पांच राज्यों की पुलिस बड़ी ही, अ, शिद्दत से इसकी तलाश कर रही थी और अब ये तलाश पूरी हो गई है और शरजील इमाम को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन सवाल उठता है कि शरजील इमाम के बाद जो दूसरा वीडियो शाहीन बाग इलाके का आया है आफरीन फातिमा का, उसके खिलाफ कार्रवाई कब होगी? पुलिस उसके खिलाफ कब मुकदमा दर्ज करेगी और उसकी गिरफ्तारी, आफरीन फातिमा की गिरफ्तारी कब होगी? अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।